तो दोस्तों, इस वीडियो के शुरू होने से पहले आप कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिख दीजिए, क्योंकि भारत की सबसे ज्यादा लोकप्रिय कंपनी टाटा ग्रुप अब भारत के अंदर एक ऐसे इलेक्ट्रिक व्हीकल को लॉन्च करने जा रही है जो सेम टू सेम टेस्ला जैसे फीचर्स के साथ में होगी, लेकिन ये एक अंडर बजट कार होने वाली है, वो भी मेड इन इंडिया। तो दोस्तों, हाल ही में टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक ये इन्फॉर्मेशन हम आपको दे रहे हैं, जहां पर बताया गया है कि टाटा मोटर्स ने हाल ही में अपने टिगोर ईवी के नए कलर और नए वर्जन को लॉन्च करने की जानकारी शेयर की है। इस रिपोर्ट की सबसे खास बात यह है कि यहाँ पर टाटा का लॉन्च होने वाला ये ईवी क्रूज कंट्रोल फैसिलिटी के साथ में आएगा और ये क्रूज कंट्रोल वही टेक्नोलॉजी है जिस रीजन की वजह से टेस्ला को इतना ज्यादा फेम मिला है। इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके कार किसी भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन को फॉलो करते हुए ऑटोमेटिकली चलती है बिना ड्राइवर के किसी इंस्ट्रक्शन के। रिपोर्ट बताई गई Tata Tigor EV के टील ब्लू और डेटोना ग्रे कलर की दो कार्स को लॉन्च किया जाएगा। फिलहाल इसमें कई सारे वेरिएंट्स आने वाले हैं, जिनमें वेरिएंट्स का नाम है X E, X M, X Z plus, ये तीन वेरिएंट्स को लॉन्च किया जाएगा। आने वाली Tata Tigor EV के अंदर एलईडी डीआरएल प्रोजेक्टर होंगे, एडजस्टेबल ड्राइवर सीट होगी, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओआरवीएम होंगे, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल होगी और बहुत सारी एडिशनल फैसिलिटीज यहां पर दी जाएंगी। फिलहाल Tata Tigor EV के अंदर 26 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि 74 bhp peak power के साथ और 170 एनएम का पीक टॉर्क उत्पन्न करेगी। और टाटा का दावा है कि ये एक सिंगल चार्ज के अंदर 306 यानी कि 306 किलोमीटर की ड्राइविंग रेंज प्रदान करेगी। आने वाली इस इलेक्ट्रिक कार के अंदर दो ड्राइविंग मोड होंगे, जिसमें पहला इको और दूसरा स्पोर्ट मोड होगा। बात की जाए इस ईवी के कुछ और फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर ग्रे और ब्लैक कलर के डैशबोर्ड के साथ में इसकी इंटीरियर को डिजाइन किया जा रहा है, जिसके अंदर 7 इंचेस का Harman touch screen infotainment system होगा, पुश स्टार्ट स्टॉप बटन होगा, 30 कनेक्टेड फैसिलिटीज मिलेंगी और फ्रंट पैसेंजर्स एयरबैग होंगे, पार्किंग असिस्टेंट और सेंट्रल लॉकिंग जैसी फैसिलिटीज को दिया जाएगा। Tata Tigor EV 4 star global NCAP की सेफ्टी रेटिंग के साथ में लॉन्च की गई है और क्रूज कंट्रोल के साथ में इस कार को और ज्यादा नई फैसिलिटीज के साथ में तैयार किया जा रहा है। फिलहाल टाटा ने कोई अपडेट नहीं दिया है कि किस डेट पर यहाँ पर लॉन्च किया जाएगा, लेकिन उम्मीद पूरी है कि 2022 में ही इसे लॉन्च कर दिया जाएगा। इससे पहले भारत के अंदर महिंद्रा ने क्रूज कंट्रोल का कॉन्सेप्ट लॉन्च किया है, जो काफी ज्यादा सक्सेसफुल भी रहा है। फिलहाल टाटा द्वारा आने वाली इस ऑटोमेटिक कार के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत का ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।